दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ तीन बहुत ही इंट्रेस्टिंग और ऐसे फैक्ट्स जो बहुत कम लोग ही जानते हैं तो बीडियो को जादा लंबा ना करते हुए चलते हैं अपनी बीडियो की ओर यहां आज आपको पता लगने वाला है कि कौन सा ऐसा देश है जहां दस पेड़ लगाने पर ही मिलती है ग्रेजुएशन की डिग्री हल्दी राम कमपनी किस चीज में है डॉमिनोज और मैक डोनल्ड से आगी और सबसे सस्ता पेटरोल किस देश में मिलता है और उसकी कीमत कितनी है दोस्तों क्या आपने कभी ये सुना है कि पढ़ाई पूरी करने के बाद दस पेड़ लगाने पर ही स्टूडेंट्स को उनकी ग्रेजुएशन की डिग्री मिलती है सायद नहीं सुना होगा क्योंकि पेल लगाने में और graduation degree में कोई भी relation नहीं है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि Philippines एक ऐसा देश है जहां students को अपना graduation complete करने के बाद 10 पेल लगाने पड़ते हैं और उसके बाद ही उन्हें उनके graduation की degree दी जाती है दोस्तो हल्दी राम, डॉमिनोज और मैकडोनल्ड ये तीनों इतने बड़े और popular brand हैं कि इन्हें हर कोई जानता है लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि इन तीनों में सालाना turnover किसका सबसे ज़्यादा होगा तो सायद आप डॉमिनोज या मैकडोनल्ड का नाम ही लेंगे लेकिन अगर आपका जवाब है डॉमिनोज या मैकडोनल्ड तो आप पूरी तरह से गलत हैं क्योंकि हल्दी राम भारत की एक मसुहूर snacks बनाने वाली कमपनी है जिसका सालाना turnover डॉमिनोज और मैकडोनल्ड के सालाना turnover से कहीं ज्यादा है दोस्तो इस समय जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे देश में पेटरोल की कीमत लगातार तेजी से बढ़ रही है और ऐसी हालत में अगर मैं आपसे पूछूं कि दुनिया में सबसे सस्ता पेटरोल कहां मिलता होगा और उसकी कीमत कितनी होगी तो आपका जवाब क्या होगा साइद आपको विश्वास भी नहीं होगा कि पेटरोल इतना सस्ता कैसे हो सकता है लेकिन आज आप ये जान लीजिए कि दुनिया में सबसे सस्ता पेटरोल बेनेजुईला देश में मिलता है और वहाँ पेटरोल की कीमत सिर्फ एक रुपए 44 पैसे ही है इसके बाद बारी आती है इरान की जहाँ पेटरोल की कीमत 4 रुपए 85 पैसे है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और सेयर जरूर करें मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई